प्रधानमंत्री बनाना उद्देश्य नहीं है, मोदी को हटाना है।
हम्म।
तुम्हारे इस बोल को सब पोल खुल गया है कि जिस राम को देश में लाखों मंदिर है, उस राम का मंदिरे गायब हो गया था, जन्मभूमि। आजादी के बाद अवसर तो आपको मिला, आपने साठ पैंसठ वर्षों में नहीं इस काम को छूना भी पसंद नहीं किया। आइए दस वर्ष का प्रधानमंत्री नहीं, जो दस वर्ष का अपने आप को प्रधान सेवक कहते हैं, वो आज वो बना कर दे दिए हैं। तो ये लोग कहते हैं कि ये लोग वोट के लिए करते हैं। मलाह का वंशज, भगवान केवट का वंशज, वो तो गौरव से कहता है कि जिस जो राम ने हमें सखा माना था, मैं उस राम के साथ था, हूं, रहूंगा। तो मलाह तो वैसे ही प्रसन्न है, वो तो जाएंगे ही। तो नेता आम जनता से अलग होता है, उनका विचार अलग होता है, इसलिए उनका बात नहीं करूंगा, लेकिन मलाहों के मन में है।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ कमलेश। इन दिनों इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर के घमासान मचा हुआ है। एक तरफ जदयू कह रही है हमारी जो सीटिंग सीट है और जिस सीट पर हम पिछली बार चुनाव लड़े थे उसी सीट पर फिर से हम चुनाव लड़ेंगे, एक भी सीट नहीं छोड़ेंगे। तो अब इसको लेकर के एक तरफ कांग्रेस कह रही है कि अभी खरमास है, खरमास के बाद जो है सब कुछ तय हो जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि अब तक सीट शेयरिंग नहीं हुआ है, इसको लेकर के कई सवाल भी खड़े हो रहे हैं। अब इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ बिहार विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष Hari Sahani हैं, क्या कुछ कहते हैं, सबसे पहले आप वो सुनिए।
खरमास से पहले इन लोगों का क्या स्थिति था, बंगाल में क्या स्थिति है, ममता बनर्जी क्या बोलती है, इनके अन्य नेता क्या बोलते हैं, आ यहाँ के बारे में खरमास कह रहे हैं। जिनको जहाँ जो बोलना है बोल रहे हैं। कहीं से भी लगता है कि विवाह हो जाने के बाद पति और पत्नी को, पत्नी को अर्धांगिनी, आप पति को परमेश्वर कहा जाता है, उस घर में स्वर्ग का वास होता है, लोग कहते हैं।
हम्म। जी।
ये जो गठबंधन हुआ है,
हम्म,
विवाह संस्कार भी गठबंधन है, ये भी गठबंधन है। इस गठबंधन में किसी परिवार के किसी सदस्य को आप देख रहे हैं कहीं पर भी किसी तरह से जो पारिवारिक प्रेम होता है वो कहीं दिखाई दे रहा है पूरे देश में? यदि नहीं दिखाई दे रहा है तो एक विषय को, उनको विषय को हम लोग को कहने सुनने बोलने की कोई आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
वो पूरे गठबंधन बेमेल है, बेमेल है।
बेमेल है।
और दूसरी बात कि उद्देश्य क्या है?
हम्म। पीएम मोदी को हटाना है।
प्रधानमंत्री बनाना उद्देश्य नहीं है, मोदी को हटाना है काहे?
हम्म।
तो भाई हम सबके ऊपर तो बड़ा बड़ा आरोप है, आ ई आएंगे रहेंगे तब तो हम लोग उस जाल से बाहर नहीं निकल पाएंगे।
हम्म
इसलिए कोई बन जाना हम तुम, उसमें कोई बात नहीं है, कोई बने, बाहरों भारत के बाहरों को लोग के आके ला के बना देंगे, मोदी को नहीं बनाना है।
हम्म।
ये गठबंधन है, इस गठबंधन का उद्देश्य इस भारत की जनता जान गई है कि जो दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेता, गरीबों के मसीहा, भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री, जो गरीबों के हित का चिंता करने वाले हैं, उसको ये, ये लोग हटाना चाहते हैं। कौन लोग? जो हमेशा घोटालों के जाल में फंसे रहते हैं, जिनको ईडी सीबीआई से भारी रूप से डर लगता है, वो लोग उनको हटाना चाहते हैं। तो ये बात सब जो है ना, जनता जान गई है, जनता के समझ में आ गया है कि भैया हमको जो है, जो किसी भी तरह से सीबीआई ईडीआई से कहाँ किसी को डर लगता है, ये डर तो उसी को न लगेगा। आप चुंबक ऐसे रख दीजिए हजार पावर का, लेकिन उसमें तो लकड़ी किसी सूरत में चंदन का है तो नहीं ना खिंचाएगा। कौन चीज खिंचाएगा? लोहा खिंचाएगा। तो ईडी और सीबीआई में कौन खिंचाएगा? घोटालेबाज खिंचाएगा, दोसर कोई खिंचाएगा नहीं ना, दोसर किसी को डर नहीं है। इसीलिए गठबंधन ही यही है।
आप लोगों में भी घमासान है सीट शेयरिंग को लेकर के?
कहाँ सुने हैं, किसके मुंह से सुने हैं भैया?
तो विपक्ष के लोग बोल रहे हैं।
अब उसके बोलने से भारत चलेगा क्या?
हम्म
भारत उसी के बोलने से चलेगा?
हम्म
अब वो तो बोल रहे हैं कि ये लोग राजनीति के कारण, वोट के कारण राम मंदिर का निर्माण किए हैं।
हम्म।
अरे भैया, तुम्हारे इस बोल को सब पोल खुल गया है कि जिस राम को देश में लाखों मंदिर है, उस राम का मंदिरे गायब हो गया था, जन्मभूमि। आजादी के बाद अवसर तो आपको मिला, आपने साठ पैंसठ वर्षों में नहीं इस काम को छूना भी पसंद नहीं किया। आइए दस वर्ष का प्रधानमंत्री नहीं, जो दस वर्ष का अपने आप को प्रधान सेवक कहते हैं, वो आज वो बना कर दे दिए हैं। तो ये लोग कहते हैं कि ये लोग वोट के लिए करते हैं, ये लोग अपने काम नहीं किए, आइए बनाए तो कहते हैं वोट के लिए करते हैं। ये सभी बात हमारे देश की जनता।
mukesh sahani भी सवाल खड़ा कर रहे हैं, कह रहे हैं कि उद्घाटन में जरूरी है कि जाना, इससे पहले भी गए, बाद में जाएंगे, लेकिन अभी नहीं जाएंगे।
अरे अब वो कभी जाए, वो कभी जाए। कोई कहता है कि भैया डेट निर्धारित करो, उसे कौन कहा है कि जो डेट हमको बताइए किस डेट में जाना है आपको? ये निमंत्रण पड़ रहा है। गांव में जब मंदिर का स्थापना होता है कोई किसी को निमंत्रण देने नहीं जाता है, लेकिन गांव का हर एक एक घर का लोग, हर परिवार के लोग वहां जाते हैं, प्राण प्रतिष्ठा में भाग लेते, तो वो गांव की बात है। और ये विश्व की सबसे, दुनिया की सबसे दिव्य और भव्य मंदिर निर्माण हुआ है राम जन्मभूमि पर। 500 वर्षों के बाद इंतजार करते करते लाखों नयन ये मंदिर का दर्शन करने के लिए तरफते तरफते दुनिया से चल बसी। हम लोग किस्मत वाले हैं कि 2024 में आज इस 22 जनवरी को जो प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है, इसके बाद हम लोग दर्शन करेंगे। इसलिए लालायित है। कोई यह करके अपना भाव किन्हीं को महंगा करने का आवश्यकता नहीं है कि राम जी के मंदिर में मैं कब जाऊंगा, ये कहकर डेट बताने की आवश्यकता नहीं है। जिनको जब मन होंगे होगा तब जाएंगे। आप फिर मलाह का वंशज, भगवान केवट का वंशज, वो तो गौरव से कहता है कि जिस जो राम ने हमें सखा माना था, मैं उस राम के साथ था, हूं, रहूंगा। तो मलाह तो वैसे ही प्रसन्न है, वो तो जाएंगे ही सारे के सारे। अब जहां तक नेता का सवाल है तो नेता आम जनता से अलग होता है, उनका विचार अलग होता है, इसलिए उनका बात नहीं करूंगा, लेकिन मलाहों के मन में है। और मैंने भी वहां प्रस्ताव दिया था कि वहां केवट का भी प्रतिमा स्थापित होना चाहिए। सिर्फ केवट ही नहीं, राम जी के जीवन में जितने महत्वपूर्ण जिनका जिनका रोल है सबका, वो स्वीकार भी हुआ, लोग माने भी। मंदिर निर्माण के बाद वो भी तैयार हो रहा है, लेकिन चूंकि ये मुख्य मंदिर जो है अभी बनकर तैयार हो चुके हैं, हो रहा है, आंशिक रूप से बाकी है और सभी के सभी बनेंगे। मुझे बेहद खुशी है कि 24 में हम लोग उनका दर्शन कर पाएंगे, इसलिए हम लोग को खुशी है। और देश ही नहीं, दुनिया के कोने कोने में रह रहे सनातनी सभी को इन बातों का प्रसन्नता है, नेता को छोड़कर।
तो आपने साफ तौर पे सुना, उनका कहना है कि देखिए इन लोगों में जिस तरह से घमासान है मचा हुआ है और अब तक सीट शेयरिंग नहीं हुआ है, खरमास तो अब आया है ना, इंडिया गठबंधन तो पहले बनकर तैयार था, तो पहले क्यों नहीं तय कर लिए। गठबंधन हो जाता है शादी विवाह का तो उसके बाद जो है ये तय नहीं होता है कि आखिर कौन सा दिन है और कौन महीना। इन लोग तो एकजुट है ही नहीं, अब ये लोग सिर्फ बहाना बनाने का काम कर रहे हैं। इन लोगों का सिर्फ मकसद है मोदी को हटाना, ना कि देश का प्रधानमंत्री कैसा हो, किस तरह का हो, इनको कोई लेना देना नहीं। ये लोग चाहते हैं कि बाहर से ला करके भी देश का प्रधानमंत्री बना दे। वहीं मुकेश सहनी जो है राम मंदिर को लेकर के अपने बयान को रख रहे थे, उसको लेकर के भी कहा है कि ये लोग जाए या नहीं जाए, लेकिन जनता में राम मंदिर बनने की बहुत ही खुशी है। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।